Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस क्लास में मैं आपको डेली बोले जाने वाले English के sentences के practice कराने वाली हूँ. So, let's start. सबसे पहला sentence, अगर आपको किसी से English में कहना है, मुझे सोचने के लिए थोड़ा समय जाहिए. या मुझे सोचने के लिए समय जाहिए. तो आप कैसे कहेंगे इसे English में? आप कहें, I need some time. I need some time to think. Next sentence, sentence number two. क्या तुम यही सब करना जानते हो? Is this all you know to do? क्या तुम यही सब करना जानते हो? Next sentence, sentence number three. अगर आपको कहना है किसी से English में? लगता है वे घर पर नहीं हैं. Seems like, seems like they are not at home. Seems like they are not at home. Next sentence, sentence number four. अगर आपको कहना है किसी से? लेकिन इतनी भीड क्यों है? लेकिन इतनी भीड क्यों है या क्यों लगी है? But why is it so crowded? लेकिन इतनी भीड क्यों लगी है? But why is it so crowded? Next sentence, sentence number five. तुम्हें मार खानी है क्या? अगर ये आपको इंग्लिश में कहना है किसी से? तो आप कहें? Do you want a beating? Do you want a beating? तुम्हें मार खानी है क्या? Do you want a beating? Next sentence, sentence number six. अगर आपको इंग्लिश में कहना है किसी से? कोई मुढके नहीं देखेगा. तू आपके है no one. कोई के लिए? No one will turn around. No one will turn around. No one will turn around. कोई मुढके नहीं देखेगा. Next sentence, sentence number seven. ऐसे खत्रे भरे का मत किया करो. ऐसे जो खिम भरे का मत किया करो. Don't do such risky works. Don't do such risky works. Next sentence, sentence number 8 उसे यही होना चाहिए उसे यही होना चाहिए He should be here He should be here उसे यही होना चाहिए He should be here Next sentence, sentence number 9 हमने अपनी जान पे खेल कर आपको बचाया है हमने अपनी जान पे खेल कर आपको बचाया है अगर आपको इंगलिश में कहना है तो आप कहें We risked our lives to save you Next sentence, sentence number 10 तुम बच गए You are saved You are saved तुम बच गए Next sentence, sentence number 11 वो बेहोश पड़ा है वो बेहोश पड़ा है He is lying unconscious He is lying unconscious वो बेहोश पड़ा है He is lying unconscious Next sentence, sentence number 12 अगर आपको किसी से इंगलिश में कहना है ये बहुत गहरा लग रहा है ये बहुत गहरा लग रहा है This seems to be very deep This seems to be very deep This seems to be very deep Next sentence, sentence number 13 एक कदम पीछे हटो Take one step behind Next sentence, sentence number 14 तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए कॉल है There is a call for you There is a call for you तुम्हारे लिए कॉल है There is a call for you Next sentence, sentence number 15 क्या ये भी, क्या ये भी उसी की गलती है क्या ये भी उसी की गलती है अगर आप कोई चीज़ इंगलिश में कहना है तो आप कैसे कहेंगे, आप कहें Is this also his fault? Is this also his fault? क्या ये भी उसी की गलती है Next sentence, sentence number 16 5 मिनट में तयार हो जाओ, मैं आ रहा हूँ 5 मिनट में तयार हो जाओ, मैं आ रहा हूँ Get ready in 5 minutes, I am coming Next sentence, sentence number 17 क्या मैं तुम्हे भी वकूफ दिखता हूँ? क्या मैं तुम्हे भी वकूफ दिखता हूँ? अगर आप कोई चीज़ इंगलिश में कहना है तो आप कहें Next sentence, sentence number 18 क्या मैं तुम्हे भी वकूफ दिखता हूँ? यह sentence फिर से रिपीट हूँ है Simple Next sentence दिखता है, sentence number 19 क्या आपका नाम भी रीना है अगर आप कोई चीज इंगलिश में किसी से पूछनी है तो आप कैसे पूछेंगे क्या आपका नाम भी रीना है Is your name, is your name रीना as well Is your name, रीना as well Is your name रीना as well क्या आपका नाम भी रीना है Next sentence, sentence number 20 ये पहले ही बिख चुका है ये पहले ही बिख चुका है इट्स ओर्रेडी सोल्ड ये पहले ही बिख चुका है तो आज के क्लास में बस इतने ही सेंटेंस I hope आपको आज के क्लास से कुछ न कुछ सीखने को जरूर मिला होगा If you like it, don't forget to like this video. Thanks for watching.